Manju Verma, सह आचार्य, राजकीय कला महाविद्यालय, सीकर। आज का विषय होगा इटली में फांसीवाद। प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात जहाँ जर्मनी में नाजीवाद का उत्कर्ष हुआ, वहीं दूसरी ओर इटली में फासिज्म का उत्कर्ष हुआ। कैटलबी के शब्दों में, प्रारंभ में फांसीवाद जन्मजात प्रकृति के रूप में उदित हुआ था, किंतु पश्चात में वह एक वाद अथवा एक सिद्धांत और विशिष्ट प्रकार की शासन प्रणाली के रूप में विकसित हुआ। नाजीवाद का नेतृत्व हिटलर ने किया था और फासिज्म के नेता मुसोलिनी ने फासिज्म के उत्कर्ष की चरम सीमा तक पहुँचाया। एक बात उल्लेखनीय है कि प्रथम विश्व युद्ध में इटली मित्र राष्ट्रों की ओर से लड़ा और जर्मनी मित्र राष्ट्रों का विरोधी था। फिर भी इटली में जर्मनी की तरह फांसीवाद का उत्कर्ष हुआ। यह विचारणीय है कि 1860 ईस्वी में इटली में गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था थी, किंतु अचानक फांसीवाद की धारा ने उसे उखाड़ फेंका, जो कि यूरोप के इतिहास में एक महत्वपूर्ण घटना थी। फासिस्ट शब्द की उत्पत्ति लेटिन शब्द फैसियो से हुई। प्राचीन रोमवासी छड़ियों के बंडल को फेसेस कहते थे, जिसे सत्ता का प्रतीक समझा जाता था। इस चिन्ह को शक्ति, एकता एवं अनुशासन का प्रतीक भी माना जाता था। मुसोलिनी ने इसी शब्द की अपने आंदोलन को प्रेरित किया। उनके लिए एकता का महत्व था, इसलिए वे एक राज्य, एक झंडा, एक नेता में विश्वास रखते थे। फांसीवाद काली कमीज पहनते थे, वे उग्र राष्ट्रवाद के समर्थक थे। वे सैनिकवाद पर विश्वास करते थे, इस प्रकार वे तानाशाह के समर्थक थे। तानाशाह सर्वाधिक पूर्ण राज्य स्थापित करना चाहते थे। फांसीवाद की परिभाषा देते हुए मुसोलिनी ने कहा, फांसीवाद कोई ऐसा सिद्धांत नहीं है जिसकी हर बात को विस्तार पूर्वक पहले से स्थिर कर लिया गया हो। फांसीवाद का जन्म कार्य किए जाने की आवश्यकता के कारण हुआ है। अतः फांसीवाद सैद्धांतिक होने के स्थान पर प्रारंभ से ही व्यवहारिक रहा है। फांसीवाद व साम्यवाद की तुलना करते हुए मुसोलिनी ने कहा है, फांसीवाद यथार्थ पर आधारित है, जबकि साम्यवाद सिद्धांत पर। हम सिद्धांत और विवाद के बादलों से निकलना चाहते हैं। फांसीवाद के अंतर्गत राज्य को सर्वोपरि माना जाता था। मुसोलिनी का कहना था, राज्य के अंदर सब कुछ है, राज्य के बाहर कुछ नहीं तथा राज्य के विरुद्ध भी कुछ नहीं।
फांसीवाद के उत्कर्ष के कारण। पहला है, प्रथम विश्व युद्ध में इटली की भूमिका का प्रभाव। प्रथम विश्व युद्ध में इटली ने मित्र राष्ट्रों की ओर से युद्ध में भाग लिया। उसे दक्षिणी मोर्चे पर ऑस्ट्रिया का मुकाबला करने का कार्य सौंपा गया, किंतु ऑस्ट्रिया की सेना ने कोपरेटों के युद्ध में इटली को बुरी तरह पराजित किया। इसके उपरांत पियावे नदी की इटली द्वारा मोर्चेबंदी की गई और उसकी सहायता के लिए फ्रांस व इंग्लैंड की सेनाएँ आ गई और ऑस्ट्रिया को इटली ने जून 1918 में पराजित किया। तत्पश्चात अमेरिका एवं इंग्लैंड की सेनाओं की सहायता से इटली की सेना ने विटोरिया वेनेटो के युद्ध में ऑस्ट्रिया को बुरी तरह पराजित किया, किंतु दम तोड़ते हुए ऑस्ट्रिया को इंग्लैंड, फ्रांस या अमेरिका की सेनाओं की मदद से पराजित करना कोई महत्वपूर्ण एवं शौर्य की बात नहीं कही जा सकती। इटली निवासियों के लिए इन विजयों का इसी कारण कोई विशेष महत्व नहीं था। इटली निवासियों की धारणा बन चुकी थी, इटली सरकार एवं सेना निर्बल है। दूसरा है संधि जनित बंटवारे में इटली की उपेक्षा। इटली विश्व में मित्र राष्ट्रों के द्वारा उसे 26 अप्रैल 1916 ईस्वी को लंदन की संधि के द्वारा मित्र राष्ट्रों की ओर से लड़ा। इस संधि के अनुसार इटली को ट्रेंटिनो, ट्रिस्ट, ऑस्ट्रिया, फ्यूम के अलावा डेलमेशियन तटीय क्षेत्र, ब्रेनर के दर्रे तक टिरोल क्षेत्र, अल्बानिया आदि दिए जाने थे। विल्सन ने इस गुप्त संधि को मानने से इनकार कर दिया। इटली को केवल ट्रेंटिनो, डेलमेशिया के तट का कुछ भाग एवं दक्षिणी टिरोल से ही संतोष करना पड़ा। फ्यूम जिस इटली निवासी आस लगाए बैठे थे वह नहीं मिला। इटली में सर्वत्र कहा जाने लगा, इटली की भावनाओं एवं विजयों पर कुठाराघात किया गया है। फ्यूम न मिलने से जनता में रोष व्याप्त था, जिसका लाभ उठाकर सितंबर 1919 ईस्वी को डेंजियो नामक एक इटली के कवि ने फ्यूम पर अपना अधिकार कर लिया। क्योंकि फासिस्ट डेंजियो के साथ थे, अतः युद्ध के सैनिकों फासिस्ट पार्टी में मिल गए। जनता गणतंत्र से नफरत करने लगी। थर्ड है युद्धोपरांत आर्थिक स्थिति। इतिहासकार कैटलबी ने लिखा है, विश्व युद्ध के पश्चात के कुछ वर्षों में इटली की आर्थिक स्थिति संतोषजनक नहीं थी, जिस कारण पूर्ण अर्थव्यवस्था फैली हुई थी। परंतु दूसरी ओर कुछ विद्वान का मत है कि इटली की आर्थिक स्थिति कमजोर नहीं हुई थी, परंतु इतना तो निश्चित ही है कि विश्व युद्ध के बाद आर्थिक संकट से इटली बच गया हो, ऐसा संभव न था। युद्ध का खर्चा 12 अरब मुद्रा एवं माल की हानि तीन अरब होने का अनुमान था। व्यापार की स्थिति अत्यंत अच्छी नहीं थी। जिस देश को असंतोष संधि से निरुत्साहित बना दिया था, उस देश की आर्थिक संकट ने रीढ़ तोड़ दी। नेक्स्ट फोर्थ है, देश में अव्यवस्था। इतिहासकार कैटलबी ने लिखा है, साधारणतः इटली में कहीं किसानों का उपद्रव हो रहा था, कहीं मिलों में हड़तालें, तोड़फोड़ की वारदातें, साम्यवादी उग्र प्रदर्शन कर रहे थे तो कहीं मिलों में मजदूर वर्गों ने अपना अधिकार कर दिया था। कहीं किसानों ने भूमि पर कब्जा कर लिया। इसी प्रकार इटली अव्यवस्था के दौर से गुजर रहा था। जनता परेशान हो चुकी थी। वे सैनिक जो कि कॉपरेटों के युद्ध में व्यवस्था से पीछे हटे थे, उन्हें देशद्रोही घोषित किया गया, जिससे सैनिक पूर्णतः असंतुष्ट थे। इटली निवासी देश को व्यवस्थित देखना चाहते थे। वे एक ऐसी सरकार को चाहते थे जो कि देश को व्यवस्थित कर सके। कैटलबी के अनुसार इटली में पूर्ण अशांति का बोलबाला था। फांसीवाद इस अशांति के अंत की प्रेरणा का आकस्मिक प्रभाव था। नेक्स्ट फिफ्थ है, साम्यवाद का प्रभाव। पार्टी को सर्वाधिक सफलता दिलाने का कार्य साम्यवाद के विस्तृत प्रचार एवं प्रसार ने किया। साम्यवाद के बढ़ते प्रभाव से इटली की जनता पूर्णतः डर चुकी थी। पार्लियामेंट में नवंबर 1919 के निर्वाचन में समाजवादी एक सौ छप्पन स्थान पा चुके थे। सम्राट का अंत हो, लेनिन के विचारों को लागू किया जाए, इस प्रकार के विचार पनपने लगे। ऐसा लगता था कि इटली में मजदूरों की सरकार बन जाएगी, साम्यवादी विस्फोट होगा। देश के विचारक, राष्ट्रवादी, बड़े-बड़े भूमिपति इससे चिंतित थे। ऐसी परिस्थिति में मुसोलिनी ने अपनी पार्टी को लोगों के बीच दृढ़ता देने में पर्याप्त सफल कार्य किया। हीगलवाद का प्रचार। छठा, हीगल जिसका जन्म जर्मनी में हुआ था, का मानना है कि राज्य संसार की आत्मा है। वह व्यक्ति की महत्ता के स्थान पर राज्य की महत्ता पर बल देता था। उसके इन विचारों से इटली में फांसीवाद पर विशेष प्रभाव पड़ा। नेक्स्ट सेवेंथ है, भविष्यवादी आंदोलन। मैरिनेटी नामक व्यक्ति जो कि इस आंदोलन का नेता था, के विचार थे कि भूतकाल को भूलकर भविष्य के लिए मार्ग प्रदर्शित करने का पक्षधर था। उसके अनुसार इटली को अपने प्रभाव को भूलकर अपने प्रभाव के भविष्य में साम्राज्यवादी बनकर मिटाना चाहिए। उसके युद्धवादी आंदोलन के प्रभाव से फांसी पार्टी की विचारधाराओं को प्रोत्साहन मिला।
इन परिस्थितियों ने फांसीवाद को पनपने में पर्याप्त भूमिका निभाई। भाग्य ने उसे मुसोलिनी जैसा नेता मिल गया, जिसे इटली में फासिज्म की पताका फहरा डाली और इटली में 1922 से 1944 तक फांसीवाद का ही बोलबाला बना रहा। आज के व्याख्यान में इतना ही।